Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं मोरपेन लेबोरेटरी के बारे में। मोरपेन लेबोरेटरी देखेंगे आप, मैंने ब्रेकआउट के आसपास आपको सजेस्ट किया था, यहाँ पर करीब 75 का लेवल था कि यहाँ पर हम बाइंग प्लान कर सकते हैं और एक बहुत छोटे से स्टॉप लॉस के साथ हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। आने वाले टाइम में करीब 110 से लेकर करीब 140 तक के टारगेट हमें देखने के लिए मिल सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट डबल के आसपास होंगे। फिलहाल अगर हम करंट लेवल पर देखें तो स्टॉक ने अभी करीब नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का हाई लगाया है और अभी एटी नाइन रुपीज़ के आसपास लास्ट क्लोजिंग दिया है। तो क्या स्टॉक नेगेटिव बनने वाला है जैसा इसका फॉर्मेशन बना हुआ है? हमेशा एक बात याद रखिए, जब भी स्टॉक ऊपर जाता है तो सेम प्राइस एक्शन के साथ जाता है और जब सेलिंग भी आएगा तो सेम प्राइस एक्शन के साथ आएगा। तो फिलहाल जब तक एक लो ब्रेक नहीं होता है तब तक आप स्टॉक को नेगेटिव नहीं ले सकते हैं। सेकंड ये कम से कम एक बाइंग कैंडल कवर कर ले। तो फिलहाल अगर हम अभी देखें तो ब्रेकआउट के बाद से स्टॉक ने यहाँ पर एक ब्रेक लिया है, सेकंड ब्रेक यहाँ पर देखने के लिए मिला है, थर्ड मोमेंटम अभी देखने के लिए मिल रहा है। अभी के लिए अगर हम सबसे अच्छा बाइंग कैंडल देखें तो वो ये वाला बना हुआ है, इसके ऊपर ही अभी तक स्टॉक होल्ड कर रहा है। तो जब तक यहाँ पर 50% का लेवल नहीं निकलता है तब तक स्टॉक सेफ है। सेम टाइम में जब तक ये पूरा लो को कवर किए हुए तब तक स्टॉक बाइंग जोन में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर हर एक लेवल पर बाइंग मिलने वाला है। तो अभी के लिए स्टॉक डेफिनेटली बुलिश है। अगर हम बाइंग की बात करते हैं तो आप इसके ऊपर फिर से एक बाय प्लान कर सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली बहुत ज़्यादा रिस्की होगा। जिन्होंने ऑलरेडी बाय किया हुआ है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको फिर से चांस मिलता है तो एक बार आप फिर से बाइंग प्लान कर सकते हैं, क्योंकि अगर इस लेवल पर आएगा तो आपको फिर से एक बाइंग देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर ये थर्ड टाइम में फेल करता है बाइंग तो फिर आपको यहाँ पर कंटिन्यू सेलिंग मिलने वाली है। अभी के लिए करीब 110 का मिनिमम टारगेट हमें रखना चाहिए अपसाइड पर और करीब 140 तक के टारगेट हम इस स्टॉक में प्लान कर सकते हैं। तो अगर आप शॉर्ट टर्म से मिड टर्म में इंटरेस्टेड हैं तब डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए। करीब 140 तक का टारगेट प्लान हो सकता है, जिस पर आप वर्चुअल मनी या पेपर ट्रेड के साथ इसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ऐसे किसी भी स्टॉक पर एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए हमें Telegram channel पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। या कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, तो अगर आप कुछ भी रियल मनी के साथ बाइंग या सेलिंग प्लान कर रहे हैं तो पहले आप अपने एनालिसिस करें, उसके बाद ही कुछ भी बाइंग या सेलिंग के लिए प्लान करिए। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.